नमस्कार दोस्तों, डेली current affair के MCQ quiz में 11 जनवरी के आप सभी का स्वागत है। और चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। पहला सवाल आपके सामने है कि ड्रैगन 22 अभ्यास में भाग लेने वाले सदस्य कौन-कौन हैं। जो अभी हाल ही में सी ड्रैगन 22 अभ्यास हुआ है उसमें किस-किस देश ने भाग लिया है। पहला ऑप्शन है भारत, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, जापान या दक्षिण कोरिया। और दूसरे ऑप्शन में सब वही हैं, बस अंतर है दक्षिण अफ्रीका का। कंफ्यूज मत होइएंगे, है ना। पहले वाले में दक्षिण कोरिया है, नीचे वाले में दक्षिण अफ्रीका है। और नीचे वाले में आप देखेंगे तजाकिस्तान का अंतर है, है ना, ऊपर वाले के हिसाब से तो तजाकिस्तान है उसमें। और डी वाले में तो थाईलैंड और बाकी सब वही कनाडा, थाईलैंड का अंतर है। समझ गए आप सभी। तो एक एक देश का अंतर आया, ऊपर वाले में ये, फिर नीचे दक्षिण कोरिया को हटा के दक्षिण अफ्रीका, इसमें तजाकिस्तान अलग से जुड़ा हुआ है और इसमें थाईलैंड अलग से जुड़ा हुआ है। अब आपको बताना है सही कौन सा है। तो याद रखिए दोस्तों, इसका सही आंसर है ए, यानी कि इसमें भारत था, ऑस्ट्रेलिया था, कनाडा था, जापान था, दक्षिण कोरिया था। आपको मैं बता दूं कि ये जो सी ड्रैगन 22 अभ्यास है ये अमेरिका की अगुवाई में हुआ है और ये हिंद प्रशांत महासागर में हुआ है। और ये इसलिए हुआ है दोस्तों क्योंकि चीन आपको मालूम है कि लगातार अपने पैर पसार रहा है और आपको मालूम वन बेल्ट वन रोड उनकी जो पॉलिसी है, इसके चलते वो पूरे भारत को घेरने की कोशिश कर रहे हैं और कई देशों के साथ उनके मन मुटाव के चलते उन्होंने अमेरिका ने ये चीज़ की है प्रशांत महासागर में। इसमें अच्छा अभ्यास हुआ है, ये नेवी का अभ्यास है, है ना। और पनडुब्बियों से निपटने का, जो पनडुब्बी रोधी निपटने की जो तरीके होते हैं उससे निपटने का, और बहुत सारी चीज़ें। और चाइना को ये मैसेज देने का कि यहाँ पर प्रैक्टिस भी हो रही है, इससे क्या उनको मैसेज जाता है कि ताकि वो थोड़े से कमज़ोर पक्ष में रहें, थोड़ी सी मतलब ज़्यादा मजबूती ना दिखा पाएँ, इस वजह से। ठीक, तो ये याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पर ये वही चीज़ें लिखी हुई हैं जो जिन्हें आप पढ़ सकते हो भाई। सेकंड क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से किस राज्य को राष्ट्रीय जल पुरस्कार, अब ये राष्ट्रीय जल पुरस्कार की बात है, है ना, तो किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है, ठीक है, राष्ट्रीय जल पुरस्कार मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश या उत्तराखंड। तो याद रखिए दोस्तों ये उत्तर प्रदेश है जिसको नंबर वन स्थान मिला हुआ है, ठीक है। और इसमें सेकंड स्थान पर आप देखेंगे कि राजस्थान है और तीसरे स्थान पर आप देखेंगे तमिलनाडु है। ये पुरस्कार कौन बांटता है मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारा जल मंत्रालय बांटता है। अब जल मंत्रालय तो फिर जल शक्ति मंत्री जो है हमारे गजेंद्र सिंह शेखावत, इन्होंने ही बांटे हैं ये पुरस्कार। 2020 के ये पुरस्कार हैं जिसमें उत्तर प्रदेश ने पहला स्थान हासिल किया है। और ये सभी को मिलता है, जिला, पंचायत, उद्योग, है ना, ऐसे सभी। देखिए क्योंकि इनका ये कहना है कि हमारे देश में विश्व की 18% आबादी यहीं रहती है, उससे भी अधिक रहती है। और जो पानी है, नवीकरणीय जल संसाधन जो है, जो है हमारे पास, वो केवल 4% है, ठीक है। तो भाई बनी बात है ना, पानी कम है तो पानी को ज़्यादा रखने, मतलब उसको बढ़ाने में, उसको सुरक्षित रखने में, उसका सही उपयोग करने में जो राज्य या जो जिले या जो पंचायत या जो संगठन कोई भी या कोई व्यक्ति अगर अच्छा कार्य कर रहा है जिससे जल बच रहा है, तो उसको रिवॉर्ड दिया जाए। और ऐसा क्या होगा कि अगर देखो आपने इस जिले को रिवॉर्ड दिया या इस पंचायत को रिवॉर्ड दिया तो बगल वाले पंचायत को भी लगेगा यार हमको भी रिवॉर्ड मिलना चाहिए, तो हम भी जल बचाएंगे, ये करेंगे। तो ये इस हिसाब से, इससे क्या जल का थोड़ा सा बढ़े, है ना, क्योंकि आबादी तो आपको मालूम है लगातार बढ़ी रही है, उसमें कुछ हो नहीं, लेकिन जल लगातार घट रहा है, तो जल को बचाना होगा। इसी को ध्यान में रखते हुए ये रिवॉर्ड है। और ये टोटल सत्तावन पुरस्कार हैं, ग्यारह श्रेणियों में बांटे गए हैं। बाकी आप समझ गए, यहाँ पे लिखा हुआ आप उसे पढ़ भी सकते हैं। चलिए, तो समझ गया इसका उत्तर क्या था। अब देखिए तीसरा प्रश्न हमारे सामने कि अभी चल रहा है ब्रांड इंडिया अभियान। अब देखिए ये इंडिया को ब्रांड के रूप में दिखाना है, मतलब कि इंडिया एक ब्रांड है। तो ये ब्रांड मतलब क्या हुआ यहाँ पर, यहाँ पर मतलब हुआ कि इंडिया में बनने वाला सामान, तो वो इंडियन ब्रांड हुआ। तो इंडियन ब्रांड के सामानों को बाहर बेचने की बात कही जा रही है। तो ये अभियान हालांकि अभी शुरू हुआ है। तो निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं आपको ये बताना है। पहला, तो पहला है ये अभियान भारत में होने वाले अत्यधिक आयात को हतोत्साहित करने के लिए शुरू किया जाएगा। यानी जो हम इंपोर्ट करते हैं उसको हतोत्साहित करना, मतलब हम उसको गिरा रहे हैं कि नहीं इंपोर्ट नहीं होनी है, ठीक है। दूसरा, इसे इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन, ये एक फाउंडेशन है, इसके द्वारा इसे चलाया जा रहा है, ठीक है। तो आपको बताना इनमें सही कौन सा है। तो याद रखिए दोस्तों इसका उत्तर है केवल दो, है ना, केवल दो, यानी कि नीचे वाला सही है। इसको जो कार्यान्वित कर रहे हैं, इसको जो कार्यान्वित कर रहे हैं वो है इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन, ठीक है। और इसका कतई ये उद्देश्य नहीं है कि जो आयात होता है उसको हतोत्साहित किया जाए, है ना, या उसे कमज़ोर किया जाए। इसका ये उद्देश्य है कि भारत में बना मटेरियल, यानी भारत का मटेरियल, यानी कि जिसे मेड इन इंडिया कहते हैं भैया, है ना, मेड इन इंडिया, यानी कि मेड इन इंडिया का जो ब्रांड है उसे बाहर के बाज़ारों में उसका प्रचार प्रसार करना, है ना, ये है अभियान। और ये कौन कर रहा है? ये कर रहा है इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन। समझ गए दोस्तों, ठीक है। बाकी मैं आपको यहाँ पे इसको बता देता हूँ। देखिए क्या लिखा हुआ है, नए बाजारों में सेवाओं और उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए, समझ रहे हैं ना, नए बाजारों में जो सेवाएं, सर्विसेज एंड जो प्रोडक्ट है उनको एक्सपोर्ट, उसको बढ़ावा देने का मकसद से जल्दी ही वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय जो है हमारा, वो ब्रांड इंडिया अभियान, है ना, शुरू कर, शुरू किया जाएगा। ये अभियान भारत द्वारा निर्यातित वस्तुओं, ये देखो जो एक्सपोर्ट करते हैं हम प्रोडक्ट उनको, और सेवाएं जो हम भेजते हैं बाहर, है ना, जैसे ये नर्सेज हो गए या बहुत सारे हो गए, कामगार हो गए, उनको बढ़ावा देने के लिए एक अम्ब्रेला अभियान के रूप में काम करेगा। इस इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन, मतलब इसे जो है ये यही लोग हैं जो क्रियान्वित करेंगे। बता दें कि इंडिया ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन क्या है, वाणिज्य विभाग द्वारा स्थापित एक ट्रस्ट है। इसका मुख्य उद्देश्य विदेशी बाजारों में, यानी बाहर के फॉरेन मार्केट्स में मेड इन इंडिया लेबल को प्रचारित करना, मतलब इस ब्रांड को प्रचारित करना है। ये भारतीय उत्पादों एवं सेवाओं के ज्ञान के प्रसार को सुविधाजनक बनाने का भी काम करता है। समझ गए होंगे आप सभी।
चलिए भाई अगला सवाल है, राज्य में प्रधानमंत्री के आगमन के दौरान आपने सबने देखा होगा पंजाब में जो हुआ था, उनकी सिक्योरिटी के साथ खिलवाड़ हो गया था। तो संबंधित राज्य जहां पर भी प्रधानमंत्री का आगमन होना है उस राज्य में की जिम्मेदारी है कि वह प्रधानमंत्री की सुरक्षा में आवश्यक सहयोग करे, है ना, मतलब सहयोग करे, ऐसा है। तो ये प्रावधान निम्नलिखित में से कहाँ, किस कानून में दर्ज है ये बात कि जिस राज्य में प्रधानमंत्री विजिट करेंगे उस राज्य को जो है उनकी सुरक्षा के लिए सहयोग करना होगा, वो भी आवश्यक। तो याद रखिए दोस्तों ये एसपीजी 14 में है, 15 में है, 16 में है, 17 में। तो याद रखिए पहला एसपीजी एक्ट की धारा 14 है ना, जिसमें बाध्य है भैया, बाध्य बाध्य है वो करने के लिए। तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं 14 के बारे में। आपने हाल ही में सुना होगा कि आ, सामने आया था सुरक्षा में चूक का। तो देखिए क्या है कि एसपी एसपीजी एक्ट की जो धारा है, एसपीजी का मतलब स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, तो उनके एक्ट है, एक कानून है, उनके कानून की धारा 14 के तहत पीएम के कार्यक्रम में के दौरान एसपीजी के द्वारा निर्धारित, मतलब एसपीजी ने जो तय किया है वो प्रोटोकॉल का पालन करवाने के लिए जो राज्य सरकार है वो बाध्य है, है ना। और बस यही एक इंपॉर्टेंट बात थी इसमें, समझ गए आप सभी। तो इसका उत्तर क्या है, 14। चलिए भैया अगला सवाल है हमारे सामने कि भारतीय इतिहास के संदर्भ में ईस्ट इंडिया कंपनी, इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं, आपको ये बताना है। पहला है इसकी स्थापना सन 1600 में इकतीस दिसंबर को हुई थी। दूसरा है साल 1858 में भारतीय सत्ता की लगाम कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को हस्तांतरित किया हो गई थी। मतलब इसका ये कहना है कि 1858 में भारतीय सत्ता की लगाम कंपनी से कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को चली गई थी, यानी महारानी एलिजाबेथ प्रथम के हाथ में चली गई थी। पहले कंपनी आई है ना, कंपनी आई, फिर कंपनी ने राज किया। आपको पता है कंपनी ने पूरे 2.5 लाख उनके अंदर में भैया पूरी आर्मी काम करती थी, आपको पता ही होगा। तो शोषण अच्छा खासा कर लिया था, लेकिन इस शोषण के चलते चलते फिर बाद में एलिजा मतलब हम सीधे ब्रिटिश रूल के अंदर आ गए थे, पहले हम कंपनी के रूल में थे। तो क्या ये दोनों कथन सही है, आपको ये बताना है, कौन सा सही है ये भी बताना है। तो इसका उत्तर दोस्तों सी। अब सी का मतलब दोनों, ठीक है। सोलह सौ सोलह सौ में इकतीस दिसंबर को हुई भी थी इसकी स्थापना, और 1858 में ही ये इसकी जो सत्ता, हमारी जो सत्ता है भारत सत्ता, ये कंपनी से हट करके ब्रिटिश क्राउन को हस्तांतरित हो गई थी, ठीक है। अब इसके बारे में यहाँ पे पढ़ भी लीजिए। एक समय दुनिया की सबसे ताकतवर कंपनी माने जाने वाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 में 31 दिसंबर को ही हुई थी, और 31 दिसंबर को इसका भी स्थापना दिवस ही मनाया गया था। और उस समय जो थे ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम थी, इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को एशिया में कारोबार करने की खुली छूट दी थी। लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि ये कंपनी खुद ही सरकार की तरह काम करने लगी थी। कहते हैं कि भारत में इस कंपनी के पास 2.5 लाख से भी ज़्यादा लोगों की फौज थी, जिसके दाम जिसके दम पर उसने सालों तक भारत पर राज किया था। और 1857 में एक क्रांति हुई थी, आपको मालूम है, मंगल पांडे वाली, है ना। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का बुरा दौर शुरू हो गया था वहाँ से। भारत की सत्ता की कंपनी के हाथ से फिर ब्रिटिश क्राउन के हाथ में ट्रांसफ़र हो गई थी, और जैसे तैसे करके कंपनी कुछ दिन और चली, लेकिन 1874 में इसको बिल्कुल बंद कर दिया गया था पूरी तरीके से। तो दोस्तों इतना ही दोस्तों।